नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप स्टैम्प पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं, यानी कि आपको स्टैम्प पेपर की रिक्वायरमेंट रहती है, तो आप हरियाणा स्टेट की वेबसाइट पर जाकर, यानी कि हरियाणा स्टेट की ट्रेजरी चलान की वेबसाइट पर जाकर आप हरियाणा स्टेट का स्टैम्प पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, हर स्टेट की फाइनेंस department की वेबसाइट अलग होती है, यानी कि ट्रेजरी चलान की वेबसाइट अलग होती है। आप किसी भी स्टेट का आपको स्टैम्प पेपर चाहिए या आपको गवर्नमेंट फीस पेड करनी है, यानी कि किसी भी स्टेट की गवर्नमेंट फीस पेड करनी है, तो आप उस स्टेट की ट्रेजरी चलान की वेबसाइट पर जाकर, यानी कि फाइनेंस department की वेबसाइट पर जाकर आप ट्रेजरी चलान क्रिएट कर सकते हैं, आप स्टैम्प पेपर जनरेट कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों, लेकिन हरियाणा की वेबसाइट पर आप सिर्फ सौ रुपये से ज़्यादा का स्टैम्प पेपर जनरेट कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, आप हरयाणा ट्रेजरी चालान ने सिर्फ सौ रुपये से ऊपर के स्टैम्प पेपर को ऑनलाइन जनरेट करने की अनुमति दे रखी है। दोस्तों, ये नहीं कि आपको दस, बीस, पचास रुपये का स्टैम्प पेपर चाहिए तो आपको अपने तहसील या स्टैम्प विक्रेता से जाके आपको परचेज करना होगा। पहले हरयाणा ट्रेजरी की वेबसाइट पर अगर आपको कितने भी रुपए का स्टैम्प पेपर चाहिए, आप उसको जनरेट कर सकते थे, प्रिंट कर सकते थे। अगर आप सौ रुपये से ज़्यादा का स्टैम्प पेपर आपको चाहिए तो आप ऑनलाइन क्रिएट कर सकते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा आप कैसे स्टैम्प पेपर क्रिएट कर सकते हैं और कैसे उसको प्रिंट कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों, अगर आप स्टैम्प पेपर क्रिएट कर रहे हैं और स्टैम्प पेपर आपका बाय मिस्टेक कोई भी करेक्शन हो जाती है, यानी कोई डिटेल उसमें गलत रॉन्गली डल जाती है, यानी कि कोई डिटेल उसके अंदर रॉन्गली डल जाती है, यानी कि गलत डल जाती है, तो आप उसमें चेंजिंग कर सकते हैं। लेकिन मैं आज आपको स्टैम्प पेपर कैसे क्रिएट करेंगे, आप उसको कैसे प्रिंट करेंगे। दोस्तों, हरयाणा ट्रेजरी चालान की वेबसाइट अगर आप रेगुलर यूज़र हैं तो आप अपनी आईडी पासवर्ड क्रिएट करें। आईडी पासवर्ड क्रिएट करके आप स्टैम्प पेपर की वेबसाइट को लॉगिन कर सकते हैं और आप अपनी वेबसाइट के अंदर आप स्टैम्प पेपर प्रिंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको रेगुलर रिक्वायरमेंट नहीं होती है तो आप हरयाणा ट्रेजरी चालान की गेस्ट, गेस्ट की वेबसाइट पर जाकर, जैसे कि यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है, गेस्ट आईडी पासवर्ड दोनों सेम रहेगा, यानी कि आप इस गेस्ट से भी आप लॉगिन कर सकते हैं और स्टैम्प पेपर क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप सौ रुपये से ज़्यादा का कितने भी रुपये का आपको स्टैम्प पेपर चाहिए, आप यहाँ से स्टैम्प पेपर जनरेट करके प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको यहाँ, यहाँ से आप अपनी आईडी पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि साइन अप पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अपनी डिटेल डालकर अपनी लॉगिन आईडी जो भी आपको रखनी है, लॉगिन आईडी डालकर आप यहाँ से अपनी डिटेल डालकर आप अपनी आईडी पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको रेगुलर स्टैम्प पेपर की रिक्वायरमेंट रहती है या किसी भी गवर्नमेंट फीस की रेगुलर रिक्वायरमेंट रहती है तो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। यूज़र है, यानी आपको डेली यूजेज नहीं है आपकी स्टैम्प पेपर की, यानी कि ज़्यादा यूजेज नहीं है, तो दोस्तों आप गेस्ट की आईडी पासवर्ड से भी इसको लॉगिन कर सकते हैं। जैसे मैं आपको गेस्ट की लॉगिन आईडी पासवर्ड से आपको लॉगिन करके दिखाऊंगा आपको इसको कैसे लॉगिन करना है। दोस्तों, ये हमारे एक नॉर्मल यूज़र जो कभी-कभी रिक्वायरमेंट रहती है तो आप गेस्ट से लॉगिन कर सकते हैं।
और, और गेस्ट से लॉगिन करके आप जनरेट स्टैम्प पेपर पर क्लिक करके आप यहाँ से स्टैम्प पेपर क्रिएट कर सकते हैं। इसमें दोस्तों पहले आपका ट्रेजरी चालान क्रिएट होगा, यानी कि इसमें एक बात आपको मैं क्लियरली बता देना चाह रहा हूँ, अगर आपको स्टैम्प पेपर सौ सौ रुपये का स्टैम्प पेपर चाहिए, यानी कि आपको पाँच स्टैम्प पेपर चाहिए, तो आपको पाँच बार आपको पेमेंट करनी होगी, यानी कि पाँच आपको जनरेट करने होंगे जी आर नंबर, पाँच आपको चलान क्रिएट करने होंगे और पाँच चलानों की आपको पेमेंट करके आप पाँच चलानों का अलग अलग आप स्टैम्प पेपर क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से आप अपनी डिटेल डालकर आप स्टैम्प पेपर जनरेट कर सकते हैं। अगर आप डेली यूजेज हैं तो आप अपनी आईडी पासवर्ड क्रिएट करें, आप आईडी पासवर्ड क्रिएट करके स्टैम्प पेपर आप क्रिएट कर सकते हैं। मैं आपको आईडी पासवर्ड क्रिएट करके स्टैम्प पेपर आपको कैसे जनरेट करेंगे मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों इसमें आप यहाँ से स्टैम्प पेपर क्रिएट कर सकते हैं और स्टैम्प पेपर के लिए आप यहाँ से भी आप चलान जनरेट करके स्टैम्प पेपर आप क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ से किसी भी गवर्नमेंट फीस यानी कि हरियाणा ट्रेजरी चालान की किसी भी गवर्नमेंट फीस को आप यहाँ से पेड कर सकते हैं। मैं दोस्तों अब इसको लॉग आउट कर देता हूँ। अब मैं अपनी हरियाणा ट्रेजरी चालान की मैंने आईडी पासवर्ड क्रिएट कर रखी है, मैं उससे आपको स्टैम्प पेपर क्रिएट करके दिखाऊंगा आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने अपनी हरियाणा ट्रेजरी चालान की वेबसाइट को लॉगिन कर लिया है। अब आप स्टैम्प पेपर इसमें कैसे क्रिएट करेंगे, मैंने गेस्ट की लॉगिन आईडी को लॉगिन करके आपको दिखाया, तो आपने देखा होगा इतने ऑप्शन वहाँ पे नहीं थे। दोस्तों ये एक रेगुलर वेबसाइट है, यानी कि आपको रेगुलर स्टैम्प पेपर की रिक्वायरमेंट है। अगर रेगुलर भी नहीं है तो आप स्टैम्प पेपर की आईडी पासवर्ड यानी कि हरियाणा ट्रेजरी चालान की आईडी पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। और उसमें आप जिस भी स्टैम्प पेपर की यानी कि अगर आपने एक बार स्टैम्प पेपर क्रिएट किया है और ये नहीं कि आपने अगर किसी भी चलान की एक बार फीस पेड की है और उसकी आपको बार बार यानी कि फिर आपको फीस पेड करने की रिक्वायरमेंट होती है, तो आपको चलान क्रिएट करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती। आप डायरेक्ट अपनी वेबसाइट पर जाकर आपने जितने भी स्टैम्प पेपर क्रिएट किए हैं यानी कि कोई भी फीस पेड की है, तो आप उसकी यहाँ पे रिपीट पे जाके चलान और स्टैम्प पेपर की फीस आप पेड कर सकते हैं और उसको जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे स्टैम्प पेपर ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है पहले, तो मैं उसी स्टैम्प पेपर के रिपीट पे जाऊंगा, यानी कि जितने रुपये का स्टैम्प पेपर चाहिए तो उसी स्टैम्प पेपर की रिपीट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये ट्रेजरी चालान की वेबसाइट का फॉर्म ओपन हो जाएगा। इसमें यहाँ पे डिटेल जो ऑलरेडी हमने डाल रखी है, अगर उसी डिटेल का है उस स्टैम्प पेपर की फीस को पेड कर सकते हैं। यानी कि जैसे कि मैंने तो एक सौ एक रुपये का स्टैम्प पेपर चाहिए तो मैं इस स्टैम्प पेपर को यहाँ पे, तो इस स्टैम्प पेपर की फीस को मैं यहाँ पे पेड कर दूंगा। और पेड करने के बाद जो जी आर नंबर जनरेट होगा, दोस्तों जी आर नंबर आपको जरूर नोट करना है। यानी कि बाय मिस्टेक से अगर आपकी साइट बंद हो जाती है, चाहे आप गेस्ट की, यानी कि अगर आप गेस्ट की वेबसाइट पर लॉगिन कर रहे हैं तो आपको जी आर नंबर आपको रिक्वायरमेंट है, यानी कि आपको जरूर नोट करना है। वैसे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी आप जी आर नंबर का मैसेज आ जाता है। अगर दोस्तों बाई चांस कभी आपका, तो आप उसको जी आर नंबर को जरूर नोट कर लें। यानी कि जी आर नंबर से आप बाद में अगर साइट आपकी बंद हो जाती है तो भी आप स्टैम्प पेपर जनरेट कर सकते हैं। अगर आपका स्टैम्प पेपर जनरेट करते हुए साइट आपकी बंद हो जाती है तो आप स्टैम्प पेपर को रीप्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पे डिटेल ऑलरेडी मैंने फिल कर रखी है, मैं इसको यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ। जो आप अपनी आईडी पासवर्ड से स्टैम्प पेपर क्रिएट करेंगे, वहाँ पे जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा, यानी कि आप जब भी स्टैम्प पेपर क्रिएट करेंगे तो स्टैम्प पेपर क्रिएट करने से पहले और क्रिएट करते टाइम यानी कि आपके पास दो तीन ओटीपी जाएंगे, वो आपको यहाँ पे डालने होंगे। दोस्तों मैं स्टैम्प पेपर की जो ट्रेजरी चालान की फीस है, यानी कि उसकी फीस पेबल के डैशबोर्ड पे आ चुका हूँ। मैंने चालान के परफॉर्मा को डिटेल डाल के फिल करके सबमिट कर दिया है। अब इसमें जैसे मैंने आपको बताया था, अब हमने अपने स्टैम्प पेपर के जीआर नंबर की, यानी कि ये हमारे ऊपर जीआर नंबर है हरियाणा ट्रेजरी चालान का, आपको ये जीआर नंबर नोट करना है और इसमें आपको एक बार डिटेल अपनी चेक करनी है कि यानी कि आपने जितने रुपए का स्टैम्प पेपर चाहिए आपको उतने रुपए की आपको फीस पेड करनी होगी। तो दोस्तों इस पर मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर दूंगा। कंटिन्यू करने के बाद ये मेरी बैंक की वेबसाइट पर चला जाएगा। दोस्तों ये मेरी बैंक की वेबसाइट पर चला जाएगा, यानी कि आपको किस बैंक से या किस वे से आपको पेमेंट करनी है तो आपको उसकी पेमेंट करनी होगी। दोस्तों जैसे कि ये बैंक की वेबसाइट और डेबिट क्रेडिट कार्ड आप किसी भी वे से उसकी पेमेंट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बैंक सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों मैं अपने स्टैम्प पेपर के ट्रेजरी चालान की पेमेंट कर चुका हूँ। अब मैं यहाँ से क्लिक करके अपने ट्रेजरी चालान की वेबसाइट पर चला जाऊँगा। तो अब यहाँ से दोस्तों आप स्टैम्प पेपर क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप गो फॉर प्रिंट करेंगे तो आपने जो चालान पेड किया है वो ट्रेजरी चालान आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों साइट एरर आने के कारण मैंने साइट को दोबारा से लॉगिन किया है। आपको यहाँ पे जैसे होम पे क्लिक करेंगे, होम पे क्लिक करने के बाद आपने जो भी चालान को पेड किया है यहाँ पे उस चालान की डिटेल ऊपर आ जाएगी। अब इस चालान के स्टैम्प पेपर को आप क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे स्टैम्प पेपर, जैसे स्टैम्प पेपर पे क्लिक करेंगे आपके सामने stamp paper correction, stamp paper instruction, stamp paper prepare, आपको यहाँ पे स्टैम्प पेपर के काफ़ी आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको रिफंड का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि हम स्टैम्प पेपर को जनरेट करेंगे तो प्रीपेयर स्टैम्प पेपर आप पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ से आपको स्टैम्प पेपर का टाइप आपको सिलेक्ट करना है। मैं इसमें आपको एक खास बात बता देना चाहता हूँ, अगर आप स्टैम्प पेपर पे यहाँ पे कोई और ऑप्शन चूज करते हैं तो आपको यहाँ पे एडिटेबल का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। अगर आप यहाँ पे नॉन जुडिशियल को सिलेक्ट करते हैं तो आप अगर आपके स्टैम्प पेपर में कोई करेक्शन हो जाती है तो उसमें आप वन टाइम आप चेंज भी कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको वो जीआर नंबर सेलेक्ट करना है जिस जीआर नंबर की आपने अभी पेमेंट की थी। यहाँ पे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पे ओटीपी फिर जाएगा, आपको यहाँ पे फिर डालना है। दोस्तों ये वो फॉर्म ओपन हो चुका है, यानी कि आपको जिस भी पार्टी के अगेंस्ट में, यानी कि जिस भी पार्टी के लिए आपको स्टैम्प पेपर चाहिए, आपको खुद के लिए चाहिए या किसी और के लिए चाहिए, तो आपको यहाँ पे बायर और सेलर यानी कि दोनों की डिटेल आपको यहाँ पे डालनी होगी। यानी कि स्टैम्प पेपर आपको किस फेवर में चाहिए, किसके लिए चाहिए, वो आपको यहाँ पे डिटेल डालनी होगी।
जैसे अगर किसी भी आपको पार्टी के फेवर में चाहिए, आपको रेंट एग्रीमेंट बनवाना है या किसी पार्टी से एग्रीमेंट करना है, रिक्वायरमेंट के अनुसार डिटेल डालेंगे, यानी कि पार्टी के अकॉर्डिंग डिटेल डालेंगे तो आप उसको सबमिट जैसे करेंगे आपका स्टैम्प पेपर क्रिएट हो जाएगा, यानी कि आपका स्टैम्प पेपर जनरेट हो जाएगा। मैं अभी आपको डिटेल डाल के स्टैम्प पेपर को सबमिट करके दिखाऊंगा और फिर आपको उसको प्रिंट करके दिखाऊंगा कैसे आपको प्रिंट प्रिंट करना है। दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पे अपनी दोनों पार्ट की डिटेल फिल कर दी है। इसमें दोस्तों मेरे को कुछ चीज़ें हाइड करनी होती हैं, जैसे कंपनी का नाम, जिस भी पार्टी की मैंने डिटेल डाली है, जीआर नंबर, आईडी, पासवर्ड। तो दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पे डिटेल उसकी पूरी डाल दी है। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपका स्टैम्प पेपर की जो डिटेल है वो सेव हो जाएगी। दोस्तों ये डिटेल मेरी सेव हो चुकी है। अब इस डिटेल को आपको एक बार वेरीफाई करना है कि इनकी डिटेल ये ओके है या नहीं है। अगर कोई इसमें करेक्शन है तो आप यहाँ पे कैंसिल पे करके, यानी कि कैंसिल एंड एडिट पे क्लिक करके आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। अगर आपको करेक्शन नहीं करना है तो जिस भी, जो भी आपने यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाला है फर्स्ट पार्टी में, उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आ, का आपको यहाँ पे ओटीपी डालना है। दोस्तों जैसे आप वहाँ पे ओटीपी डाल के सबमिट करेंगे आपका स्टैम्प पेपर प्रिपेयर हो जाएगा, यानी कि क्रिएट हो जाएगा। अब आपको स्टैम्प पेपर को प्रिंट करना है, यानी कि स्टैम्प पेपर को आप पीडीएफ में डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पे view and generate stamp paper पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे प्रिंट पे जैसे क्लिक करेंगे आप इस स्टैम्प पेपर को डाउनलोड करके रख सकते हैं, यानी कि जब भी आपको रिक्वायरमेंट है आप इस स्टैम्प पेपर को प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों मैं प्रिंट करने का भी ऑप्शन आपको बता दूंगा आपको कैसे प्रिंट करना है। दोस्तों जैसे आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आपका प्रिंटर का ऑप्शन खुल जाएगा, यानी कि प्रिंट का जो ऑप्शन है वो खुल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे मल्टीपल पे क्लिक करना है। मल्टीपल पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फर्स्ट आपके सामने नीचे कुछ बॉक्स ओपन हो जाएंगे। आपको फर्स्ट बॉक्स में आपको वन करना है और सेकंड बॉक्स में आपको टू रहने देना है, यानी कि टू करना है। उसके बाद आप जैसे इसको वन बाई टू करेंगे सिक्योर स्टैम्प पेपर के रूप में आपको दिखाई देगा और आप इसको यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करें ताकि कंप्लायंस से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो आपके पास हमारी पहुंचते रहें।